हेलो एवरीवन, मैं Smita स्वागत करती हूँ आपका Smita Style में। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही ब्यूटीफुल अनारकली गाउन की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करने वाली हूँ, जिसे मैंने बंद कलियों में बनाया है और ये एक saree reuse project होने वाला है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाएंगे। बहुत इजी है इसे बनाना और अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इसे ईजिली बना सकते हैं। बस जो मैं स्टेप आपको बताऊंगी आप अपने मेज़रमेंट के हिसाब से उसे फॉलो कीजिएगा। अब सबसे पहले साड़ी देख लेते हैं। तो मेरे पास ये सिल्की साड़ी है जिसमें ऊपर नीचे दोनों तरफ बॉर्डर है, लेकिन इसमें जो नीचे की तरफ बॉर्डर है वो ब्रॉड है और ऊपर की तरफ जो बॉर्डर है वो पतला सा बॉर्डर है। तो इसमें से हम दोनों तरफ से कलियां नहीं कट कर सकते हैं, इसीलिए हम इसे बंद कली में बनाएंगे। तो अगर आपके पास भी कोई ऐसी साड़ी है जिसमें से आप दोनों तरफ से कलियां नहीं कट कर सकते हैं या फिर कलियों में कट करने से वो साड़ी का जो वर्क है वो ख़राब हो सकता है, तो आप इस मेथड को यूज़ करके बहुत ही ईज़िली अपने लिए anarkali gown बना सकते हैं। और हाँ, वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब देखिए ये साड़ी मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। तो साड़ी में इतना ये पल्लू वाला पोर्शन है जिसे हम कट करके अलग कर देंगे और इस साड़ी में ब्लाउज पीस अटैच है। तो पल्लू का पोर्शन कट करने के बाद भी ये साड़ी जो हमारी है 5.5 मीटर की ही है। पल्लू का पोर्शन मैंने कट कर दिया है और ये जो साड़ी की विड्थ है वो है 44 इंच, जितनी हमारी नॉर्मल कपड़े की विड्थ होती है। तो अगर आप फैब्रिक से इसे बनाना चाहते हैं तो आपको 5.5 मीटर फैब्रिक की रिक्वायरमेंट होगी। साथ ही मैंने इसमें 3 मीटर लाइनिंग का फैब्रिक भी लिया है। अब हम मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो ये देखिए जो हमारी गाउन की पूरी टोटल लेंथ है वो है 55 इंच और ये गाउन हमारा दो पार्ट में बनेगा। ये है ऊपर का पार्ट, योक पार्ट, जो कि 14 इंच का होगा और नीचे जो इसका घेरा है वो हम रखेंगे 41 इंच का। तो इसी तरह से हमें फैब्रिक को कट करना है। बाकी का मेज़रमेंट इस तरह है। शोल्डर है 14 इंच, बस्ट साइज है 34 इंच और वेस्ट लाइन है 28 इंच। तो मैं इस मेज़रमेंट से कट करूँगी, आप अपने मेज़रमेंट से करिएगा। अब लाइनिंग की फैब्रिक में हम अपर पार्ट को कट करेंगे। तो ये देखिए फैब्रिक 2 फोल्ड है और इसको एक और बार फोल्ड करके 4 फोल्ड कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको अपर पार्ट की जितनी भी तैयार लेंथ रखनी है उसमें 1 इंच प्लस करके मार्क कर लीजिए और यहाँ से इतने फैब्रिक को कट करके अलग कर लीजिए। अब हम अपनी मार्किंग करेंगे। तो ये देखिए फैब्रिक को इस तरह से मैंने 4 फोल्ड किया है, वन साइड मेरी तरफ है। अब यहाँ शोल्डर की मार्किंग करेंगे। तो शोल्डर मेरा 7 इंच था तो इतना मैं पूरा पूरा ही ले रही हूँ। इसके बाद आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो ये मैं 6.5 इंच पे मार्क कर रही हूँ और अब इन दोनों मार्क को हमें मिला देना है। अब यहाँ पे हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो उसके लिए जितना भी आपका चेस्ट का मेज़रमेंट है उसे 4 से डिवाइड कर लीजिए। मेरे केस में 4 से डिवाइड करने के बाद 8.5 इंच आता है, तो ये मैंने मार्क कर लिया है और यहाँ से भी एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पे हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो उसके लिए जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट है उसको भी 4 से डिवाइड कर लीजिए। मेरे केस में 7 इंच आता है और उसमें 1 इंच और प्लस किया मैंने डॉट के लिए, तो ये मैंने 8 इंच पे मार्क किया है और इन दोनों मार्क को भी हम मिला देंगे। यहाँ पे अपनी सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पे आर्म होल का शेप ड्रॉ करेंगे। तो ये जो हमने लाइन मार्क की है पहले हम इसका हाफ निकालेंगे ये देखिए इस तरह से। और बैक के आर्म होल के लिए अब यहाँ कॉर्नर पे हम 1.5 इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से आर्म होल का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अब फ्रंट आर्म होल के लिए ये जो लाइन मार्क की है इससे हाफ इंच अंदर की तरफ मार्क करेंगे और यहाँ से अब हम फ्रंट के आर्म होल का इस तरह से शेप ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पे नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ में थ्री इंच पे मार्क कर रही हूँ और नेक लेंथ आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अभी यहाँ पे रफली मैंने 6.5 इंच पे ही मार्क कर लिया है, लेकिन बाद में मैं इसे चेंज कर लूँगी और यहाँ से एक बॉक्स बना लेंगे। बैक नेक के लिए मैंने यहाँ पे थ्री इंच पे मार्क किया है और यहाँ से भी एक बॉक्स बना लेंगे और इसके अंदर अपना नेक का शेप ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ से हाफ इंच शोल्डर डाउन करेंगे। तो ये हमारी मार्किंग हो गई है और अब हम इसको कट कर लेंगे। पहले हम बैक आर्म होल को कट करेंगे। अब इसमें से एक पीस को हम अलग करेंगे जो कि हमारा बैक का पीस होगा और फ्रंट के पीस को फिर से सेंटर से फोल्ड करके रखेंगे और फ्रंट के भी आर्म होल को कट कर लेंगे। इसके बाद हम स्लीव्स कट करेंगे। तो ये देखिए लाइनिंग की फैब्रिक को इस तरह से मैंने फोर फोल्ड कर लिया है, वन साइड मेरी तरफ है। अब यहाँ नीचे से जो हमारा फैब्रिक है ऊंचा नीचा है तो इसको बराबर से करने के लिए हम यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और इस मार्क से अब हम लेंथ की मार्किंग करेंगे। तो जितनी भी आपको अपने स्लीव्स की तैयार लेंथ रखनी है उसमें वन इंच प्लस करके मार्क कर लीजिए। मैंने टेन इंच पे मार्क किया है और यहाँ से भी हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इससे नीचे थ्री इंच पे हम मार्क करेंगे और यहाँ से भी एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब मेजरिंग टेप को यहाँ कॉर्नर पे रखेंगे और आर्म होल के लिए मार्क करेंगे। तो ये मैं सेवन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर रही हूँ। नीचे की तरफ हम बाजू की गोलाई की मार्किंग करेंगे तो ये मैं फाइव इंच पे मार्क कर रही हूँ और अब इन दोनों मार्क को इस तरह से हम मिला देंगे। अब यहाँ से अपनी स्लीव्स का जो हमारा शेप होता है उसे ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। यहाँ पे हम अपनी सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे एक से डेढ़ इंच की। तो ये हमारी मार्किंग हो गई है और अब हम इसको कट कर लेंगे। अब फ्रंट के आर्म होल की मार्किंग करेंगे तो हाफ इंच अंदर से ये देखिए इस तरह से फ्रंट के आर्म होल का शेप ड्रॉ करेंगे और दो पीस को इस तरह से खोल करके इसको भी हम कट कर लेंगे। तो लाइनिंग की फैब्रिक में सारे पीस की कटिंग हो गई है। अब इसको ही रख करके हम मेन फैब्रिक मतलब साड़ी को कट करेंगे। तो ये देखिए स्लीव्स को रख करके मैंने इतने फैब्रिक को कट करके अलग कर लिया है यहाँ पे। अब जो फैब्रिक मैंने साड़ी में से कट किया था उसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है और उसके ऊपर स्लीव्स को रख करके पिन से सिक्योर कर लिया है। ये जो पतला वाला बॉर्डर है उसको हम स्लीव्स के किनारे पे लेंगे। अब यहाँ से हम इसको कट कर लेंगे। अब स्लीव्स के दूसरे पीस को कट करना है तो दूसरी तरफ ये जो ब्रॉड वाला बॉर्डर था उसे भी मैंने कट करके पतला कर लिया है जितना कि हमारा ऊपर की तरफ बॉर्डर था। ये देखिए इस तरह से। और दूसरे वाले स्लीव्स को यहाँ पे इस तरह से रखेंगे और इसको भी यहाँ से कट कर लेंगे। अब ये जो हमारा अपर पार्ट है उसका ये फ्रंट का पीस है और इसको भी मैंने ये देखिए साड़ी के ऊपर रख करके पिन से सिक्योर कर लिया है और इसको भी हम यहाँ से कट कर लेंगे। सेम इसी तरह से बैक के पीस को भी मैंने यहाँ पे पिन से सिक्योर कर लिया है और इसको भी कट कर लेंगे। तो सारे पीस को मैंने कट कर लिया है। इसके बाद मैंने ये फ्यूज़ पेपर लिया है जिसकी लेंथ 11.5 इंच है।
अब इसको इस तरह से सेंटर से फोल्ड करेंगे और मार्क करेंगे। तो यहाँ ऊपर की तरफ हम फाइव इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम टेन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। अब ये फ्यूज़ पेपर हमारा फिक्स रहे, हिले नहीं, इसके लिए मैंने इसे पिन से सिक्योर कर लिया है। अब यहाँ पे नेक का शेप ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे ये जो हमने लाइन मार्क की है इसे थोड़ा सा अंदर से, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, फिर बाहर ले जाते हुए यहाँ पे हम राउंड नेक ड्रॉ कर लेंगे और इसी मार्क के ऊपर से अब हम इसको कट कर लेंगे। अब जो हमने अपर पार्ट कट किया था उसके साइड से ये ब्रॉड वाला बॉर्डर बचा हुआ है और इसकी उल्टी साइड मैंने ऊपर की तरफ रखी है। अब इसके ऊपर फ्यूज़ पेपर को रखेंगे और प्रेस की हेल्प से इसे स्टिक कर लेंगे। तो ये मैंने इसे स्टिक कर लिया है। अब हाफ इंच जितना मार्जिन छोड़ते हुए जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके हटा देंगे। कट करने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। अब ये जो हमने हाफ इंच जितना मार्जिन छोड़ा है इसे हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है। तो पूरे फैब्रिक में इस तरह से हम छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे और ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है अब इसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करके हम इसे प्रेस से अच्छे से बिठा लेंगे। अब इसे फ्रंट के पीस में अटैच करना है। तो ये देखिए फ्रंट के पीस से मैंने लाइनिंग की फैब्रिक को हटा दिया है। अब इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे और इसका सेंटर मार्क कर लेंगे और वापस से खोल करके रखेंगे। सीधी साइड ऊपर की तरफ होनी चाहिए। अब जो ये हमने पैच तैयार किया था उसको लेंगे और इसको भी सेंटर से फोल्ड करके इसका भी सेंटर मार्क कर लेंगे। अब यहाँ पे दोनों पीस के सेंटर को सेंटर से मिला करके रखेंगे और पिन से सिक्योर कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने ये ट्रायंगल वाली लेस ली है और ये जो हमने पैच बनाया है इसके अंदर इस तरह से लेस को डालेंगे। सिर्फ ट्रायंगल बाहर की तरफ दिखनी चाहिए और इसी तरह से इसके अंदर डालते हुए पूरे में घुमाते हुए हम इसे स्टिच कर लेंगे। अगर आप बिगनर हैं तो आप इसे पहले कच्ची सिलाई लगा करके फिक्स कर लीजिए, फिर स्टिच कीजिए। तो ये देखिए मैंने इसे स्टिच कर लिया है। अब ये देखिए फ्रंट के पीस की सीधी साइड ऊपर की तरफ है। अब इसके ऊपर लाइनिंग की फैब्रिक को रखेंगे और पिन से सिक्योर कर लेंगे। लाइनिंग अटैच करने के बाद इसको इस तरह से सेंटर से फोल्ड करेंगे और नेक के लिए मार्किंग करेंगे। तो नेक विड्थ मैं थ्री इंच पे मार्क कर रही हूँ और नेक लेंथ मैं फोर पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करूँगी। आप अपने हिसाब से इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और बॉक्स बना लेंगे और इसके अंदर अपना नेक का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अब इस मार्क को हमें दूसरी तरफ ट्रेस करना है। तो जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, फिर से इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे और हल्का सा टैप टैप करके इसको दूसरी तरफ भी मार्क को ट्रेस कर लेंगे। तो ये हमारी नेक के लिए मार्किंग हो गई है। अब इसी के ऊपर हम इसे स्टिच कर लेंगे। तो ये मैंने इसे स्टिच कर लिया है। अब यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे। तो हाफ इंच जितना मार्जिन छोड़ते हुए फैब्रिक को कट कर लेना है। अब पूरे नेक पे हम छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे। ध्यान रखना है कि हमारी स्टिचिंग नहीं कटनी चाहिए। और ये जो लाइनिंग का फैब्रिक है अब इसको हम बैक साइड पे टर्न कर लेंगे।
और कुछ इस तरह से ये हमारा फ्रंट का नेक बन करके तैयार हो गया है। अब इसको प्रेस से अच्छे से हम बिठा लेंगे। अब ये जो हमारा फ्रंट का पीस है इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे और डाट के लिए मार्किंग करेंगे। तो ऊपर शोल्डर से हम 10 इंच पे मार्क करेंगे और बंद साइड से 3.4 इंच पे मार्क करेंगे। इसके लिए जितना भी आपका चेस्ट का मेज़रमेंट है आप उसे 10 से डिवाइड कर दीजिए। मेरे केस में 3.4 इंच आता है तो ये मैंने मार्क कर लिया है और यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब इस मार्क को हमें दूसरी तरफ भी ट्रेस करना है तो इसको इस तरह से खोल के फिर से सेंटर से फोल्ड करके हल्का सा टैप टैप करके दूसरी तरफ भी मार्क को ट्रेस कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब ये जो हमने मार्किंग की है इसे हमें स्टिच करना है तो यहाँ से मार्क के ऊपर से इस तरह से पकड़ करके फैब्रिक को फोल्ड करेंगे और ऊपर से सिलते हुए नीचे तक ट्रायंगल शेप में इसे स्टिच कर लेंगे, जैसे हम अपने ब्लाउज़ में करते हैं। दोनों तरफ हमें इसी तरह से करना है। फ्रंट के पीस के बाद अब हम बैक के पीस को तैयार करेंगे। तो मेन फैब्रिक की सीधी साइड ऊपर की तरफ है और उसके ऊपर लाइनिंग की फैब्रिक को मैंने पिन से सिक्योर किया हुआ है। अब इसको इस तरह से सेंटर से फोल्ड करेंगे और नेक के लिए मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे नेक विड्थ मैं थ्री इंच पे मार्क कर रही हूँ और नेक लेंथ भी मैं थ्री इंच पे ही मार्क करूँगी। और यहाँ से एक बॉक्स बना करके नेक का शेप ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पे भी मैं राउंड नेक ही बना रही हूँ। अब इस मार्क को हमें दूसरी तरफ भी ट्रेस करना है। तो जैसे हमने फ्रंट के पीस में किया था सेम उसी तरह से यहाँ पे भी इसको फिर से सेंटर से फोल्ड करेंगे और टैप टैप करके दूसरी तरफ भी मार्क को ट्रेस कर लेंगे। और अब इसी मार्क के ऊपर हम इसे स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट करके निकाल देंगे। तो हाफ इंच जितना मार्जिन छोड़ते हुए फैब्रिक को कट कर लेंगे। अब पूरे नेक पे हम छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे और ये जो लाइनिंग का फैब्रिक है इसको हम बैक साइड पे टर्न कर लेंगे। तो ये कुछ इस तरह से हमारा नेक बन करके तैयार हो गया है। अब जैसे हमने फ्रंट के पीस में डॉट के लिए मार्किंग की थी सेम उसी तरह से बैक के पीस में भी मार्किंग कर लेंगे। और इसी मार्क के ऊपर से अब हम इसे स्टिच करेंगे ट्रायंगल शेप में। ये देखिए इस तरह से ट्रायंगल शेप में हम इसे स्टिच कर लेंगे दोनों तरफ के मार्क को। तो ये देखिए दोनों पीस को यहाँ पे मैंने तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे हम शोल्डर ज्वाइन करेंगे। तो दोनों पीस को एक दूसरे के ऊपर यहाँ शोल्डर से बिल्कुल बराबर से करके रखेंगे। अब हम इसको स्टिच करेंगे। तो स्टिच करते समय ये जो बैक के पीस का लाइनिंग का फैब्रिक है उसको हम हटा देंगे। बाकी के तीनों पीस को पकड़ करके यहाँ से हम इसे स्टिच कर लेंगे। दोनों तरफ हमें इसी तरह से स्टिच करना है। बैक के पीस के लाइनिंग की फैब्रिक को हटा देना है और फ्रंट के पीस को लाइनिंग के साथ ही स्टिच करना है। तो ये देखिए मैंने इसे स्टिच कर लिया है और ये बैक के पीस के लाइनिंग की फैब्रिक को स्टिच नहीं किया है। अब जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ इस तरह से इसको खोल के रखेंगे। अब ये जो बैक के पीस का लाइनिंग का फैब्रिक है ये अपने आप अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड हो जाएगा। तो इसको ये जो हमने स्टिचिंग की है इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से इसे स्टिच कर लेंगे। आप चाहें तो हैंड स्टिच कर लीजिए या फिर मशीन से स्टिच कर लीजिए। इस तरह से यहाँ बहुत ही सफाई के साथ हमारा ये शोल्डर ज्वाइंट हो जाएगा। दोनों तरफ हमें सेम इसी तरह से करना है। अब हम स्लीव्स तैयार करेंगे। तो ये देखिए मेन फैब्रिक की सीधी साइड को मैंने ऊपर की तरफ रखा है और उसके ऊपर लाइनिंग की फैब्रिक को पिन से सिक्योर कर लिया है। अब यहाँ किनारे पे हम इसे स्टिच करेंगे दोनों पीस में।
तो ये मैंने इसे स्टिच कर लिया है। अब लाइनिंग की फैब्रिक को हम बैक साइड पे टर्न करेंगे। तो ये जहाँ से हमने स्टिचिंग की है वहाँ से इसको इस तरह से बैक साइड पे टर्न करके बिल्कुल बराबर से कर लेंगे। अब यहाँ किनारे पे हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। इसके बाद हम स्लीव्स ज्वाइन करेंगे। तो ये देखिए स्लीव्स को इस तरह से रखेंगे, फ्रंट को फ्रंट के साथ और बैक को बैक के साथ, और पलट करके यहाँ सेंटर से बिल्कुल बराबर से करते हुए दोनों तरफ स्टिच कर लेंगे। दोनों स्लीव्स को सेम इसी तरह से करना है। तो दोनों तरफ के स्लीव्स को मैंने ज्वाइन कर लिया है। अब ये जो अपर पार्ट है इसको इस तरह से सेंटर से फोल्ड करके रखेंगे बिल्कुल बराबर से। चारों पीस को बिल्कुल बराबर से करके रखेंगे और यहाँ कॉर्नर पे अब वन इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हल्का सा राउंड शेप दे देंगे, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, और इसको कट कर लेंगे। ऐसा करने से इसके कोने लटकेंगे नहीं। अब हम फिटिंग की स्टिच लगाएंगे। तो इसको बैक साइड पे टर्न करके फ्रंट और बैक को बिल्कुल बराबर से करके रखेंगे, स्लीव से लेके नीचे तक, और यहाँ पे इस तरह से फिटिंग की स्टिच लगा लेंगे। दोनों तरफ हमें सेम इसी तरह से कर लेना है। अपर पार्ट हमारा तैयार हो गया है। अब ये साड़ी में जो बचा हुआ फैब्रिक है यहाँ से इसको कट करके बिल्कुल बराबर कर लेंगे। और अब इसमें से हमें कलियाँ कट करनी है, जो कि हमारा मेन काम है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे कट करेंगे इसको। अब साड़ी को बिल्कुल बराबर से करके यहाँ पे मैंने फोर फोल्ड करके बिछा लिया है। ये देखिए फोर फोल्ड है। अब इसको एक और बार फोल्ड करेंगे और ये हमारी साड़ी एट फोल्ड हो जाएगी। ध्यान रखना है नीचे से सारे पीस बराबर होने चाहिए। तो यहाँ पे मैं इस तरह से इसे पिन से सिक्योर कर ले रही हूँ। तो आपको यहाँ पे आठों पीस को बिल्कुल बराबर से नीचे से करते हुए पिन से सिक्योर कर लेना है। इससे हमारी कलियाँ बिल्कुल एक बराबर से कट होंगी। तो ये देखिए फैब्रिक को मैंने एट फोल्ड किया है। One two three four five six seven और एट। तो ये हमारा फैब्रिक एट फोल्ड है। अब इसको हम एक और बार फोल्ड करेंगे तो ये हमारा फैब्रिक इस समय सिक्सटीन फोल्ड हो गया है। और नीचे से इसको भी बिल्कुल बराबर से कर लेना है। यहाँ पे ये हमारा जो फैब्रिक है सिक्सटीन फोल्ड है। अब हमारे तैयार लेंथ 41 इंच है, तो उसमें वन इंच प्लस करके 42 इंच पे ये मैंने मार्क कर लिया है और यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ से इतने फैब्रिक को हम कट कर लेंगे। तो ये हमारी लेंथ की कटिंग हो गई है। अब ये जो हमने कलियाँ फोल्ड की हैं इसको विड्थ को मेज़र करेंगे तो ये 10.5 इंच है। अब इसका सेंटर हमें मार्क करना है, तो मेजरिंग टेप को इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए 10.5 इंच पे मैंने इसे इस तरह से फोल्ड किया है और यहाँ पे इसको इस तरह से रख करके इसका सेंटर मार्क कर लेंगे। आप चाहें तो ये जो हमारा फैब्रिक है इसको भी सेंटर से फोल्ड करके, ये देखिए इस तरह से फोल्ड करके इसका सेंटर मार्क कर सकते हैं। सेंटर मार्क करने के बाद अब हम सेकंड स्टेप की तरफ चलेंगे। तो ये जो हमने अपर पार्ट तैयार किया था इसकी वेस्ट लाइन को मेज़र करके देखेंगे कि कितना है। तो ये एक तरफ का 14.5 इंच है, मतलब टोटल यहाँ पे 29 इंच है। तो हम इसको 30 मान लेते हैं और इसी मेज़रमेंट से हम अपने कलियों का कैलकुलेशन करेंगे।
अब देखिए कलियों का कैलकुलेशन निकालना बहुत ही इजी है। इसके लिए जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट आया है उसको डिवाइड कीजिए जितनी कलियां आपको कट करनी है। तो यहाँ पे थर्टी को मैंने सिक्सटीन से डिवाइड किया तो one point eight seven five inch आया। अब इसमें वन इंच हम प्लस करेंगे सिलाई के लिए तो ये हो जाएगा two point eight seven five inch. तो हम इसको राउंड फिगर में थ्री इंच मान लेते हैं। अब ये जो थ्री इंच आया है इसका हमें हाफ कर लेना है तो आएगा वन पॉइंट फाइव इंच। तो ये जो हमने सेंटर में मार्क किया है इसके एक तरफ हम वन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे। ये देखिए इस तरह से सेंटर से वन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करना है और दूसरी तरफ भी सेम इसी तरह से वन पॉइंट फाइव इंच पे हमें मार्क करना है। तो ये पूरा पूरा थ्री इंच हो जाएगा दोनों तरफ का मिला करके। इसी तरह से आपको पहले मार्क कर लेना है। ये देखिए एक बार मैं आपको और दिखाती हूँ। ये टोटल थ्री इंच है, एक तरफ वन पॉइंट फाइव इंच है और दूसरी तरफ वन पॉइंट फाइव इंच है। इस तरह टोटल यहाँ पे हमें थ्री इंच पे मार्क करना है। तो ये हमारे ऊपर कलियों की मार्किंग हो गई है। अब ये जो हमारा गाउन है बंद कली में बनेगा तो कलियाँ हम नीचे तक नहीं कट करेंगे। तो नीचे से हमें कितना छोड़ना है ये आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ पे ये देखिए जो हमारा बॉर्डर है फिफ्टीन इंच का, इससे टू इंच ऊपर तक इसे कट करूँगी। मतलब नीचे से यहाँ पे मैंने सेवनटीन इंच पे मार्क किया है और यहाँ से हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ तक हमें कलियाँ कट करनी है, लेकिन आप अपने हिसाब से इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए ऊपर जो हमने ये कलियों के लिए मार्किंग की है और नीचे जो सेवनटीन इंच पे मार्क किया है दोनों को मिलाना है। तो जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से स्केल की हेल्प से ये देखिए इस तरह से इसको हमने मिला लेना है। जो ऊपर हमने मार्किंग की है और जो नीचे हमने सेवनटीन इंच पे मार्किंग की है दोनों को इस तरह से हमें मिला लेना है यहाँ पे। अब सेम इसी तरह से दूसरी तरफ भी हमें करना है। ये देखिए जो हमने ऊपर मार्किंग की थी वहाँ पे मेजरिंग टेप को रख करके जो नीचे मार्क किया है वहाँ तक इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारी कलियों की मार्किंग हो गई है। अब इसी के ऊपर से हम इसे कट कर लेंगे। हमने जहाँ तक मार्क किया है वहीं तक इसे हमें कट करना है, पूरा नीचे तक हम नहीं कट करेंगे। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ भी कट कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारी कलियाँ कुछ इस तरह से कट हो गई हैं और नीचे से सारी कली ज्वाइन है, इसीलिए हम इसको बंद कली बोलते हैं। अब चलिए इसको देखते हैं स्टिच कैसे करेंगे। तो इसको स्टिच करना बहुत ही ईजी है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इसे ईजिली स्टिच कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो हमारी कलियां कट हुई हैं दोनों तरफ से एक जैसी ही हैं। तो ये देखिए ये मैंने इसे पूरा खोल के इस तरह से रख लिया है और सीधी साइड ऊपर की तरफ है। अब ये जो फर्स्ट कली है इसको इस तरह से उठा करके जो उसके बगल में सेकंड कली है उसके ऊपर रखेंगे। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल बराबर से करके रखेंगे और यहाँ से अब हम इसे स्टिच कर लेंगे। जो हमने कट लगाया है उससे नीचे तक हम इसको वन इंच नीचे तक स्टिच करेंगे।
इसके बाद ये जो दूसरी वाली कली है, इसको उठा करके हम तीसरी कली के ऊपर रखेंगे और बिल्कुल बराबर से करके इसको भी स्टिच कर लेंगे। तो चलिए मशीन पे चल के मैं आपको दिखाती हूँ इसे कैसे स्टिच करना है। तो ये देखिए, ये जो फर्स्ट वाली कली है और इसके बगल में जो ये सेकंड वाली कली है, दोनों को मैंने बिल्कुल बराबर से करके यहाँ पे रखा हुआ है। ये देखिए, इस तरह से बिल्कुल बराबर से करना है और बिल्कुल बराबर से करके अब हम इसमें स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से पूरा नीचे तक हम इसे स्टिच कर लेंगे जहाँ तक हमने कट लगाया है। ये देखिए, यहाँ तक हमने कट लगाया है तो इसको हम यहाँ तक स्टिच करेंगे और इससे थोड़ा सा नीचे तक हम इसे स्टिच कर लेंगे, वन इंच नीचे तक। तो ये मैंने इसे स्टिच कर लिया है। अब घुमा करके दूसरी तरफ से भी हम इसे स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए, दो कलियाँ हमारी इस तरह से आपस में ज्वाइन हो गई हैं। अब ये जो तीसरी कली है, ये देखिए दूसरी कली के ऊपर इस तरह से अब हम तीसरी कली को रखेंगे और अब इसको भी बिल्कुल बराबर से करके सेम उसी तरह से स्टिच कर लेंगे। दोनों पीस को बिल्कुल बराबर से करते जाएंगे और स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ तक हमारा कट था और उससे वन इंच नीचे तक मैंने इसे स्टिच किया है। अब नीडल को अंदर की तरफ रख करके इसको घुमा करके एक और सिलाई चला लेंगे इस पर। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पे तीन कलियों को ज्वाइन कर लिया है। अब बाकी कलियों को भी सेम इसी तरह से हमें स्टिच कर लेना है, जैसे मैंने अभी आपको बताया। तो ये मैंने सारी कलियों को इस तरह से ज्वाइन कर लिया है। अब हम अपर पार्ट को लेंगे और उसकी वेस्ट लाइन से मेज़र करके देखेंगे कि दोनों की वेस्ट लाइन सेम है कि नहीं। तो ये देखिए, दोनों को इस तरह से रखेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इतना फैब्रिक यहाँ पे एक्स्ट्रा है, तो अभी हमें साइड की स्टिच लगानी है, तो ये स्टिचिंग में चला जाएगा। अगर आपका कम या ज़्यादा आ रहा है तो आप उसे सिलाई खोल के एडजस्ट कर लीजिए। अब लाइनिंग की फैब्रिक में स्कर्ट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये लाइनिंग की फैब्रिक को मैंने टू फोल्ड करके रखा है। इसके बाद हम अपर पार्ट को लेंगे और उसको सेंटर से इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, सेम इसी तरह से लाइनिंग की फैब्रिक के एक कॉर्नर पे रखेंगे। हाफ इंच इस तरफ मार्जिन छोड़ के रखेंगे और हाफ इंच हम दूसरी तरफ भी मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने मार्क कर लिया है। अब ये जो हमने मार्किंग की है इसको मेज़र करके देखेंगे कि ये कितना आ रहा है। तो ये देखिए, ये 8.5 इंच आ रहा है। अब ये जो लाइनिंग का फैब्रिक है उसके दूसरे कॉर्नर पे, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, सेम उसी तरह से दूसरे कॉर्नर पे भी 8.5 इंच पे मार्क करेंगे। अब इन दोनों मार्क को हमें मिला करके लाइन ड्रॉ कर लेना है, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। और इसी मार्क के ऊपर से अब हम इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद ये देखिए, ऊपर से ये दोनों पीस ज्वाइंड है, तो यहाँ से भी हम इसको कट करके अलग कर लेंगे। कट करने के बाद ये देखिए, फैब्रिक यहाँ से सीधा है और बीच से तिरछा कट हुआ है दोनों पीस में। अब ये जो दूसरा वाला पीस है इसको उठा करके हम इसके ऊपर रखेंगे बिल्कुल बराबर से। अब यहाँ पे हमें लेंथ की मार्किंग करनी है, तो लाइनिंग का फैब्रिक मेन फैब्रिक से टू इंच छोटा होगा। तो यहाँ पे इसकी तैयार लेंथ थर्टी नाइन इंच हम रखेंगे, तो उसमें वन इंच प्लस करके मैंने फोर्टी इंच पे मार्क किया है और सेम इसी तरह से दूसरी तरफ भी फोर्टी इंच पे मैंने मार्क कर लिया है। और अब इन दोनों मार्क को हम मिला देंगे।
और इस मार्क के ऊपर से अब हम इसको कट कर लेंगे। अब इसमें से दो पीस को पकड़ के हम अलग करेंगे और जिधर से हमारा फैब्रिक बिल्कुल सीधा कट हुआ है वहाँ से इसको स्टिच करेंगे। ये जो तिरछी साइड है जहाँ से फैब्रिक तिरछा कट हुआ है वहाँ से स्टिच नहीं करना है, जिधर से फैब्रिक हमारा सीधा कट हुआ है उधर से ही स्टिच करना है दोनों पीस में। तो दोनों पीस को मैंने स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पे ये देखिए दोनों पीस को एक दूसरे के ऊपर रख करके यहाँ पे हम साइड की स्टिच लगाएंगे दोनों तरफ और नीचे से इसको डबल फोल्ड करके यहाँ पे भी इसको हम स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद अब इसको हम अपने मेन पीस में अटैच करेंगे। तो जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, मेन पीस की सीधी साइड ऊपर की तरफ है और वेस्ट लाइन से लाइनिंग की फैब्रिक को इसके अंदर डालते हुए वेस्ट लाइन से बिल्कुल बराबर करके यहाँ पे हम स्टिच कर लेंगे। बिल्कुल बराबर से करके वेस्ट लाइन से हमें इसे स्टिच कर लेना है पूरे में घुमाते हुए। तो ये देखिए लाइनिंग की फैब्रिक को मैंने इस तरह से स्टिच कर लिया है। अब हम अपर पार्ट ज्वाइन करेंगे। तो स्कर्ट की पार्ट की ये देखिए सीधी साइड ऊपर की तरफ है। अब ये देखिए ये हमारा अपर पार्ट है और इसको मैंने उल्टा करके रखा है। अब जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से जो इसके नेक साइड है वहाँ से हम स्कर्ट पार्ट को अंदर की तरफ डालेंगे। ये देखिए नेक की तरफ से हमने स्कर्ट वाले पार्ट को अंदर की तरफ डाला और वेस्ट लाइन से दोनों पीस को बिल्कुल बराबर से कर लेंगे। अब दोनों पीस को वेस्ट लाइन से बराबर करते हुए साइड की स्टिच को साइड से मिलाते हुए पूरे में हम घुमाते हुए स्टिच कर लेंगे। तो ये सब करके इसका फाइनल लुक मैं दिखाती हूँ।
तो ये है हमारी ड्रेस का फाइनल लुक। बहुत ही सुंदर सी हमारी ड्रेस बन करके तैयार हुई है। फ्रंट में मैंने ये बटन्स लगाए हैं फैब्रिक से ही बना करके और इसका फ्लेयर देखिए कितना सुंदर इसका फ्लेयर आया है। प्रॉपर कलियों वाला जो गाउन होता है उसी का लुक आ रहा है, कहीं से भी ये bandkaligown नहीं लग रहा है। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के बटन को भी हिट कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।